हेलो एवरीवन, इस शॉर्ट वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं contact force के बारे में, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है एट साइंस का। नाउ इससे पहले कि मैं आगे पढ़ूँ, मैं यहाँ पे पढ़ाने के साथ साथ Unacademy पे भी पढ़ाती हूँ और Unacademy पे जो सिक्स सेवन्थ एट्थ की कैटेगरी है उसके लिए बहुत ही अच्छा ऑफर चल रहा है कि आप लोग अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं नाइन मंथ से ज़्यादा का सब्सक्रिप्शन लेने में आपको ये बेनिफिट होता है कि आपको काफ़ी सारे टॉपिक डिटेल में पढ़ने को मिलते हैं। और अगर आप मेरा कोड लगाते हैं सब्सक्रिप्शन लेते टाइम तो आपको टोटल ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा, बट अगर आप नाइन्टी परसेंट मतलब नाइन मंथ से ज़्यादा के टाइम के लिए लें, ठीक है। उसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने बहुत सारे लिंक दे रखे हैं मेरी free classes के, जो आप ज्वाइन कर सकते हैं। जस्ट आपको ये वाला कोड यूज़ करना है ज्वाइन करते टाइम। Now contact force क्या होता है? बेसिकली ये वो फोर्स होती है तब जो तब एक्ट करती है जब चीज़ें एक दूसरे के फिजिकल कॉन्टैक्ट में हो, ठीक है। कोई चीज़ अगर एक दूसरे के फिजिकल कॉन्टैक्ट में आ रही है तो उसके बीच में जो फोर्स होती है that is called the contact force. सारी फोर्स contact force नहीं होती, कुछ contact force होती है, कुछ नॉन contact force होती है, ठीक है। contact force का एग्जाम्पल जैसे कि मस्कुलर फोर्स हो गया, जिसमें चीज़ों को जब आप टच करते हो या कोई चीज़ हमारे कॉन्टैक्ट में आती है तब ये वर्क करती है। एंड फ्रिक्शनल फोर्स, इसके बारे में ऑलरेडी एक अलग से चैप्टर है, बट फ्रिक्शनल फोर्स में भी क्या होता है, चीज़ें एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आती हैं, ठीक है। मस्कुलर फोर्स क्या होता है, इसमें बेसिकली एक्शन ऑफ मसल्स की वजह से ये फोर्स काम करती है। जैसे मोस्टली अगर हम बात करें, हम लोग अगर कुछ डाइजेस्ट कर रहे हैं, खा रहे हैं, यहाँ पे हमारी मसल्स काम कर रही हैं, तो ये मस्कुलर फोर्स जो है ये contact force है जो चीज़ों के कॉन्टैक्ट में आने की वजह से वर्क में आई, ठीक है। उसके अलावा जैसे पेरिस्टालिसिस मूवमेंट है, पेरिस्टालिसिस मूवमेंट के बारे में आप लोग, जैसे आप खाना खाते हैं, ठीक है, तो जब खाना हमारी पूरा फूड पाइप से अंदर जाता है तो आराम से नीचे कैसे चला जाता है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन एक प्रोसेस होता है जिसकी वजह से खाना हमारे यू नो विंड पाइप से नीचे चला जाता है, विंड पाइप के फूड पाइप से नीचे चला जाता है, and that is peristalsis. So इसमें भी मस्कुलर फोर्स लगती है। इनफैक्ट ब्रीथिंग में, हार्ट की बीट होने में मस्कुलर फोर्स लगती है। फ्रिक्शन ये एक्ट करता है, मतलब ये तब आता है जब चीज़ें मूव कर रही हैं या फिर चीज़ें एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में हो, और ये मोशन को हमेशा अपोज करेगा, ये चीज़ आपको याद रखनी है। जब दो सरफेसेस एक दूसरे के कांटेक्ट में आती हैं या कोई मोशन हो रहा होता है तो ये हमेशा उसको अपोज करता है, चीज़ों को रोकता है, मोशन को रोकता है, ठीक है। जैसे सपोज अगर हमारा जो नॉर्मली पुश ये यहाँ पे हो रहा है तो फ्रिक्शन इसके अपोजिट लगेगा, जहां भी मोशन होगा उसके जस्ट अपोजिट फ्रिक्शन लग जाएगा। So that was a short video on friction and type of contact forces. आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक शेयर चेक कर सकते हैं, जिसमें मैंने बहुत सारी क्लासेस के लिंक डाले हुए हैं, प्लस मैंने अपने टेलीग्राम और जो भी Unacademy की प्रोफाइल है उसका भी लिंक डाला हुआ है, जिसको आप चेक कर सकते हैं। Thank you so much, have a nice day, I will see you next time in the next video.